नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएमएम के पूर्व विधायक अमित ने छेड़ा आंदोलन। सिल्ली से Jharkhand मुक्ति मोर्चा के पूर्व विधायक अमित महतो ने जंग का ऐलान कर दिया है। यह जंग सभी राजनीतिक पार्टियों के खिलाफ है और लड़ाई है खतियानधारियों को अधिकार दिलाने की। अमित महतो लंबे समय से 1932 का खतियान लागू करने की मांग कर रहे हैं। जब उनकी पार्टी ने भी लंबे समय तक उनकी इस मांग पर ध्यान नहीं दिया तो उन्होंने पार्टी छोड़ दी। अब वह खुलकर मैदान में आ गए हैं। सोमवार की सुबह सिल्ली से कई मोटरसाइकिल में सवार युवाओं के साथ पूर्व विधायक अमित महतो भगवान बिरसा की जन्मभूमि खूंटी जिला के उलिहातू पहुंचे। रास्ते भर अमित महतो के कार्यकर्ता Hemant सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते दिखे। उलिहातू पहुंचे झामुमो के पूर्व विधायक अमित महतो ने अब जंग का आगाज कर दिया है। लालू यादव को पाँच साल की सजा के साथ 60 लाख रुपए का जुर्माना। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन पाँच करोड़ रुपए के अवैध निकासी से जुड़े चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले में दोषी करार दिए जा चुके बिहार के पूर्व सीएम व राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को सीबीआई की विशेष अदालत ने सोमवार को सजा सुनाई। अदालत ने लालू प्रसाद को पाँच साल की सजा सुनाई और साठ लाख रुपए का जुर्माना लगाया। लालू प्रसाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अदालत में पेश हुए। स्पेशल कोर्ट ने पिछले 15 फरवरी को उन्हें दोषी करार दिया था। लालू प्रसाद चारा घोटाले के चार मामलों में पहले से सजायाफ्ता हैं। Jharkhand में अपराध रोकने के नाम पर हो रही चेकिंग। Ranchi जिले में एंटी क्राइम चेकिंग के नाम पर पुलिस वाहनों की जांच कर मोटर वाहन अधिनियम के तहत सिर्फ जुर्माना वसूलती है। इस बात की पुष्टि पुलिस मुख्यालय की रिपोर्ट से होती है। एंटी क्राइम चेकिंग को लेकर 24 जिलों के एसपी से वाहनों की जांच और कार्रवाई के संबंध में प्राप्त आंकड़ों के आधार पर रिपोर्ट तैयार की गई। इस अभियान का प्रत्यक्ष रूप से संबंध अपराध नियंत्रण से नहीं है, क्योंकि यह कार्रवाई ट्रैफिक पुलिस करती है। पुलिस मुख्यालय की ओर से यह निर्देश दिया जा रहा है कि संबंधित जिला के एसपी अपराध नियंत्रण के दृष्टिकोण से स्थान और समय बदल बदल कर वाहन चेकिंग करने की कार्रवाई सुनिश्चित करे। बिना लाइसेंस के तंबाकू उत्पादों की बिक्री करने वालों की खैर नहीं। राज्य में 1 अप्रैल 2022 से तंबाकू व तंबाकू उत्पादों के लिए भंडारण या वितरण के लिए लाइसेंस अनिवार्य कर दिया गया है। इस तिथि के बाद बिना लाइसेंस तंबाकू उत्पादों के विपणन, भंडारण, पैकिंग, प्रसंस्करण व विनिर्माण करने पर दंडित किया जाएगा। नगर विकास विभाग के सचिव ने सभी शहरी निकायों को इससे संबंधित निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand नगर पालिका अधिनियम के अनुसार किसी भी परिसर में सिगार, सिगरेट, नसवार सहित सभी तरह के तंबाकू या तंबाकू उत्पादों के विपणन, भंडारण, पैकिंग, प्रसंस्करण या सफाई विनिर्माण बिना लाइसेंस या अनुमति के नहीं किया जाना है।
Jharkhand में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा पढ़ने वाले विद्यार्थी एक लाख से कम। राज्य में पहली बार प्राथमिक स्तर पर जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू हुई है। किसी भी भाषा के विकास के लिए यह आवश्यक है कि स्कूल स्तर से उसकी पढ़ाई हो और अधिक से अधिक लोग उसे पढ़े। लेकिन फिलहाल राज्य में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा पढ़ने वाले विद्यार्थी कम हैं। राज्य में मैट्रिक स्तर पर सत्रह भाषाओं की पढ़ाई होती है। इनमें हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, अरबी और फारसी भी शामिल हैं। राज्य में जिलावार अधिसूचित 20 जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं में से 12 की पढ़ाई मैट्रिक स्तर पर होती है। इन सभी भाषाओं को मिलाकर मैट्रिक में प्रति वर्ष औसतन 60 से पैंसठ हजार विद्यार्थी शामिल होते हैं। इनमें भी आधे विद्यार्थी उर्दू भाषा के हैं। गुमला के 26 लैप्स को हर दिन 500 क्विंटल धान खरीदारी का टारगेट। गुमला जिले के किसानों से धान अधिप्राप्ति करने को लेकर जिला आपूर्ति विभाग गुमला रेस है। विभाग ने जिले में संचालित कुल 26 लैप्सों के संचालकों को हर दिन 400 से 500 क्विंटल धान खरीदारी करने का टारगेट दिया है। बता दें कि जिले में संचालित 26 लैप्सों के माध्यम से लगभग एक पॉइंट पाँच जीरो लाख क्विंटल धान खरीदारी का लक्ष्य निर्धारित है। 15 अगस्त 2021 से लैप्सों के क्रय केंद्र का विधिवत उद्घाटन के साथ धान खरीदारी काम शुरू हुआ। अब इधर अड़सठ दिनों में कुल तिरासी हज़ार दो सौ पैंसठ क्विंटल धान की खरीदारी हो चुकी है। दो दिवसीय दौरे पर साहेबगंज पहुंचे सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant Soren सोमवार को दो दिवसीय दौरे पर साहेबगंज पहुंचे, जहां डीसी रामनिवास यादव, एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा सहित अन्य पदाधिकारियों व झामुमो कार्यकर्ता ने उनका भव्य स्वागत किया। वहीं सीएम श्री सोरेन को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके बाद सीएम सड़क मार्ग से धर्मपुर स्थित अपने आवासीय कार्यालय पहुंचे, जहां राजमहल लोकसभा क्षेत्र के सांसद विजय कुमार हांसदा व बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा ने उनका जोरदार स्वागत किया। क्षेत्रीय भाषा के रूप में मगही को लातेहार में मान्यता देने का विरोध। मगही भाषा को लातेहार जिले में क्षेत्रीय भाषा के रूप में मान्यता देने का विरोध शुरू हो गया है। जुलूस शहीद चौक से शुरू होकर शास्त्री चौक, बिरसा चौक, रामपुर होते हुए अनुमंडल कार्यालय पहुंची। वहीं जुलूस सभा में तब्दील हो गया। जुलूस का नेतृत्व महुआ टांड़ जीप सदस्य मनीना कुजूर, जेवियर कुजूर, जुएल लकड़ा एवं प्रखंड मुखिया संघ अध्यक्ष बिरजिनिया कुजूर ने किया। वहीं सभा का संचालन जीप सदस्य मनीना कुजूर ने किया। कस्तूरबा स्कूल गुमला की 28 छात्राएं फूड पॉइजनिंग की शिकार। गुमला जिला अंतर्गत डुमरी प्रखंड स्थित कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय की 28 छात्राएं फूड पॉइजनिंग का शिकार हो गई है, जिसमें दो छात्राओं की स्थिति गंभीर होने के कारण बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल गुमला रेफर कर दिया गया है। पीड़ित छात्राओं के अनुसार रविवार की रात्रि सात बजे कस्तूरबा विद्यालय की सभी बच्चियों को खाना मिला, जिसमें चावल, दाल, आलू और फूलगोभी की सब्जी दिया गया था, जिसमें आलू और फूलगोभी की सब्जी से दवा का गंध आ रहा था, जिसे कुछ छात्राओं ने खाया एवं कुछ बच्चियों ने सब्जी में गंध आने के कारण सब्जी को नहीं खाया।
Jharkhand में कोरोना के उनहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि 125 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या छह सौ तिरानवे है। भारत में ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि तैंतीस हज़ार सात सौ तीन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ तिरासी है। Jharkhand में पंचायत चुनाव जल्द से जल्द कराने के पक्ष में कांग्रेस। गिरिडीह जिला अंतर्गत मधुबन में कांग्रेस की तीन दिवसीय चिंतन शिविर का सोमवार को दूसरा दिन है। स्वर्गीय राजीव गांधी पंचायत राज व्यवस्था के माध्यम से गांव-गांव तक विकास योजना पहुंचाने और ग्रामीणों के हाथ शासन सौंपने के सपनों के साथ इस व्यवस्था का समर्थन किया था। कहा कि कांग्रेस Jharkhand में पंचायत चुनाव जल्द से जल्द कराने के पक्ष में है ताकि विकास योजनाओं को गति दी जा सके। इस दौरान गिरिडीह के जेएमएम विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने श्री पांडे से एक अनौपचारिक मुलाकात करते हुए उनका स्वागत भी किया। डीसी ऑफिस के बाहर लोहरदगा के टाना भक्तों का हंगामा। Jharkhand के लोहरदगा जिला स्थित समाहरणालय में उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो से वार्ता करने पहुंचे टाना भक्तों को रोके जाने पर उन्होंने जमकर हंगामा किया और नारेबाजी की। आखिरकार उपायुक्त ने टाना भक्तों से मुलाकात की। इसमें टाना भक्तों ने कहा कि उन्हें पांचवी अनुसूची के आधार पर अधिकार दिया जाए और टाना भक्तों को पूरा सम्मान मिले। टाना भक्तों को विकास के लिए दी जा रही राशि का ब्यौरा दिया जाए। उपायुक्त ने उन्हें राज्यपाल व सीएम तक उनकी बात पहुंचाने का आश्वासन दिया। बिजली क्षेत्र में Jharkhand के आत्मनिर्भर होने की कोशिशों पर ग्रहण। बिजली के क्षेत्र में Jharkhand के आत्मनिर्भर होने की कोशिशों में अड़ंगा लग रहा है। इससे महत्वाकांक्षी ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट में देरी हो रही है। एक सौ बत्तीस केवी अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसमिशन लाइन का एक हिस्सा बंगाल के पुरुलिया जिले से होकर गुजरता है। यह गोविंदपुर चंदन कियारी लाइन का हिस्सा है। Jharkhand सरकार को इसे पूरा करना है ताकि कोयलांचल के इलाके में बिजली आपूर्ति और संचरण में सुधार किया जा सके। इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी में बड़ा घोटाला। राज्यपाल रमेश बैस ने इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी की Ranchi शाखा में अनियमितता को लेकर बड़ी कार्रवाई की है। उन्होंने जांच रिपोर्ट में भारी वित्तीय अनियमितता की बात सामने आने के बाद इसकी कार्यकारिणी कमेटी को अविलंब भंग करने का आदेश दिया है। साथ ही उन्होंने जांच रिपोर्ट में दोषी ठहराए गए तत्कालीन सचिव सदस्यों के अलावा कोषाध्यक्ष के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश Ranchi उपायुक्त को दिया। उन्होंने इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के अध्यक्ष के रूप में यह कार्रवाई की है। मोबाइल रिचार्ज की तरह Jharkhand में हो रही पदस्थापना, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि Hemant सरकार में भ्रष्टाचार चरम पर है। यह सरकार सिर्फ पैसों की उगाही में लगी हुई है। इनको राज्य की जनता से नहीं, सिर्फ अपने खजाने की चिंता है। राज्य में अधिकारियों का पदस्थापना मोबाइल रिचार्ज की तरह हो गया है। बैलेंस समाप्त होने से पूर्व रिचार्ज नहीं कराने पर दूसरे की पदस्थापना कर दी जा रही है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सोमवार को स्थानीय दीनदयाल नगर भवन में जिला स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे।
पंचायत चुनाव की तैयारी तेज, राज्य निर्वाचन आयोग ने तय किया प्रशिक्षण कार्यक्रम। राज्य में पंचायत चुनाव शीघ्र हो सकता है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर जहां तैयारियां तेज कर दी है, वहीं पंचायत चुनाव शीघ्र होने के संकेत भी दिए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव संपन्न कराने को लेकर निर्वाची पदाधिकारियों के प्रशिक्षण को अंतिम रूप देने का निर्णय लिया है। यह प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोग कार्यालय में 23 से 25 फरवरी तक आयोजित होगा। आयोग ने इसे लेकर सोमवार को सभी उपायुक्तों सह जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को पत्र भेज दिया। आयोग ने अपने पत्र में कहा है कि राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव शीघ्र कराया जाना है। बजट सत्र से पहले विधानसभा से दूर होगी सुरक्षा संबंधित खामियां। Jharkhand विधानसभा में 25 फरवरी से शुरू हो रहे बजट सत्र से पहले वहां की सुरक्षा से संबंधित खामियां दुरुस्त हो जाएगी, इसकी पहल तेज कर दी गई है। प्राथमिकता के आधार पर वहां मौजूद फायर फाइटिंग सिस्टम को दुरुस्त किया जाएगा ताकि अनहोनी को तुरंत नियंत्रित किया जा सके। यहां एक्सपायर्ड अग्निशमन उपकरण को बदला जा रहा है। सत्र के दौरान बनने वाले अस्थायी बैरिकेडेड के पास भी इस बार सुरक्षा बलों की संख्या बढ़ाई जाएगी ताकि कोई बाहरी तत्व सत्र को बाधित करने की कोशिश करे तो उससे सख्ती से निपटने के लिए अतिरिक्त बल बुलाने की नौबत न आए। सातवें दिन भी जारी रहा Jharkhand आंदोलनकारियों का आंदोलन। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने सातवें दिन सोमवार को घेरा डालो डेरा डालो आंदोलन चलाया। आयोजन विधानसभा स्थित आंदोलनकारी मैदान में किया गया। सातवें दिन पूर्वी सिंहभूम के आंदोलनकारियों ने मोर्चा संभाला। इस दौरान आंदोलनकारियों के मान सम्मान, पहचान, पेंशन व नियोजन के लिए दूसरी क्रांति करने का संकल्प लिया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता पूर्वी सिंहभूम के मोर्चा अध्यक्ष विश्वजीत प्रमाणिक ने की। सीनियर भारतीय महिला हॉकी टीम में Jharkhand की तीन खिलाड़ी निक्की प्रधान, सलीमा टेटे और संगीता कुमारी का चयन हुआ है। हॉकी इंडिया ने 22 सदस्यीय भारतीय महिला हॉकी टीम की घोषणा की है, जिसमें Jharkhand के तीन खिलाड़ी चयनित किए गए। टीम का चयन एफआईएच प्रो लीग के लिए किया गया है। इसमें भारतीय टीम अलग अलग देशों के साथ मैच खेलेगी। पहला मैच 26 फरवरी को स्पेन के साथ होगा। Jharkhand के पूर्व मंत्री सरजू राय ने लालू यादव की सजा पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि उनको तो उनके किए की सजा अदालत ने सुना दी है, इस पर ज़्यादा खुश और दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन पूर्व की Jharkhand सरकार में शामिल मुख्यमंत्री, मंत्री और पदाधिकारियों के ऊपर भी जांच के बाद कार्रवाई होनी चाहिए। भ्रष्टाचार से जुड़े सारे सबूत सौंप दिए गए हैं। सरजू राय ने कहा कि लालू यादव से जुड़ा ये बड़ा मामला था, सभी को मालूम था कि इसमें लालू यादव को सजा होगी। जिस सिस्टम में लालू फंसे उसमें सजा होना पहले से ही तय था, लेकिन देखने की बात यह है कि बाकी लोग भी जो इस तरह के काम में संलिप्त हैं उनके खिलाफ केंद्र और राज्य की सरकार आखिर क्या कर रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.